अब दोस्तों धीरे धीरे डीजल वाली auto की रजिस्ट्रेशन बंद हो रही है तो आपको स्विच करना ही पड़ेगा cng के ऊपर। अगर आप किट लगवाते हैं तो बहुत ही बढ़िया है, लेकिन अगर आप नई खरीदने की सोच रहे हैं तो आइए आपको बताते हैं बजाज RE की तरफ से आने वाली cng passenger auto के बारे में। कितनी आपको माइलेज देखने को मिलेगी, कितने लोग आप उस पर बैठा पाएंगे, इसकी कीमत क्या चल रही है, ऑन रोड कीमत कितने रुपए देखकर आप गाड़ी को घर लेकर आएंगे, सारी बातें आपको बताएंगे। आइए थोड़ी गाड़ी के फीचर के बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों इसके डैशबोर्ड की हम बात करेंगे, शानदार आपको मिल जाते हैं यहाँ पर एनालॉग मीटर, cng के इंडिकेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। लॉकेबल ग्लव बॉक्स आपको इसमें देखने को मिल जाती है, मोबाइल चार्जर आपको देखने को मिलेगा, सारी आपको कंट्रोल यहाँ पर हैंडल बार के ऊपर देखने को मिलती है। स्पीकर आप लगा सकते हैं, कई सारे बटन दोस्तों आप यहाँ पर इंसर्ट कर पाएंगे। और गाड़ी के दोस्तों हम बात करेंगे साइड प्रोफाइल के बारे में, जैसे कि आप देख रहे हैं दरवाजे आपको देखने को मिल जाते हैं, बेहतरीन आपको मिल जाते हैं कैनोपी। इसके फ्रंट की हम बात करेंगे, ब्राइट हेडलाइट आपको देखने को मिलेगी। है दोस्तों बजाज की RE, यहाँ पर आपको थ्री डी एम्बलेम देखने को मिल जाएगी। रिफ्लेक्टर आपको देखने को मिल जाते हैं स्ट्रिप्स के फॉर्म में, BS6 की ब्रांडिंग आपको देखने को मिलेगी। साथ ही आपको मिल जाते हैं इंडिकेटर, सिंगल वाइपर आपको देखने को मिल जाती है, बड़ी आपको मिल जाती है विजिबिलिटी। ये सामने आपको दोस्तों यहाँ पर cng टैंक माउंट किए गए हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं ड्राइवर के नीचे, और आपको दोनों ही साइड बेहतरीन दरवाजे आपको देखने को मिल जाती है। इसके रियर प्रोफाइल की हम बात करेंगे, बल्ब वाले आपको मिल जाते हैं रियल लाइट, साथ ही आपको cng के ब्रांडिंग यहाँ पर देखने को मिलेगी सामने और पीछे की तरफ। मैशी लुक आपको देखने को मिलता है ताकि दोस्तों एयर इंटेक काफी अच्छे से बना रहे इंजन एरिया में। यहाँ पे आपको शानदार बम्पर देखने को मिल जाते हैं येलोइश कलर में। साथ ही यहाँ पर भी आपको bajaj RE के ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और इसके फ्रंट लुक की हम बात करेंगे वो भी है काफी ज्यादा बेहतरीन। इसमें आपको मिलता है दो सौ छत्तीस सीसी का BS6 इंजन, जो कि आपको मैक्सिमम पावर यहाँ पर देती है six point nine zero K W की चार हजार सात सौ आरपीएम पर। और यहाँ पर देती है लगभग से सोलह न्यूटन मीटर की। दोस्तों माइलेज की हम बात करेंगे, यहाँ पर आपको पच्चीस से लेकर उनतीस किलोमीटर पर केजी की आपको माइलेज कही जाती है cng में। माइनर बदलाव हो सकते हैं गाड़ी चलाने के ऊपर, सड़क कैसी है। इसमें आपको अठारह परसेंट की चढ़ाई चढ़ने की क्षमता आपको देखने को मिल जाती है। क्लच आपको मिल जाते हैं वेट मल्टीप्लेट। ब्रेक्स की हम बात करेंगे फुट ऑपरेटेड आपको मिल जाता है हाइड्रोलिक ड्रम ब्रेक। इसके सीटिंग की हम बात करेंगे, ड्राइवर को दोस्तों साथ आपको यहाँ पर चार पैसेंजर की सुविधा देखने को मिलेगी, ड्राइवर को लेकर के चार पर्सन। वैसे पतले लोग तो आप पीछे चार लोग भी आसानी से बैठा पाएंगे। इसमें आपको चार केजी की यहाँ पर देखने को मिल जाती है cng टैंक, जो कि लगभग से बराबर है थर्टी लीटर के वाटर इक्विवेलेंट के। दो हजार एम एम की आपको व्हील बेस यहाँ पर देखने को मिल जाती है, चौड़ाई है करीबन तेरह सौ एम एम की। दोस्तों इसकी लंबाई की बात करेंगे वो है दो हजार छह सौ पैंतीस एम एम की। इसकी हाइट है करीबन सत्रह सौ मिलीमीटर की। बात करेंगे ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में तो वो है एक सौ सत्तर मिलीमीटर की। मैक्सिमम ग्रॉस व्हीकल वेट है सात सौ आठ किलोग्राम, कर वेट है करीबन तीन सौ अंठानवे किलोग्राम। तो इस वाले auto की एक शोरूम कीमत की हम बात करेंगे वो आपको देखने को मिलेगी दो लाख सत्ताईस हजार रुपए से लेकर दो लाख पैंतीस हजार रुपए के अंदर ही। दोस्तों एक शोरूम कीमत आपको लगभग से आपके शहर में ही देखने को मिलेगी थोड़े मोड़े बदलाव के साथ। लेकिन ऑन रोड कीमत की हम बात करेंगे वो आपको अभी यूपी के बलिया में देखने को मिल रही है दो लाख अंठावन हजार रुपए से लेकर दो लाख पैंसठ हजार रुपए के अंदर ही। अगर आप रहते हैं बलिया के अलावा कहीं और तो आपको दोस्तों इसमें बदलाव देखने को मिल सकती है, क्योंकि ऑन रोड कीमत में हम शामिल करते हैं आरटीओ अमाउंट, इंश्योरेंस और रजिस्ट्रेशन के चार्जेस, तो आपको बदलाव देखने को मिलेगी। फिर भी आप यहाँ से एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अभी कीमत क्या चल रही है।
और आप यहाँ पर पाँच छः हज़ार रुपये के अप डाउन के हिसाब से अपनी बजट को आप बना सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप समझ गए होंगे बजाज की तरफ से आने वाली R E C N G वाली वेरिएंट में कितनी माइलेज आपको देखने को मिलेगी, परफॉर्मेंस के साथ कीमत क्या है। दोस्तों वीडियो पसंद आई लाइक जरूर करिएगा, इसे शेयर करिएगा। ऐसी ही जानकारी वाली वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैनल को। Thanks for watching, stay tune with Pawan.